गुड मॉनिंग इस्टुडेंट्स कैसे हैं आप सब अच्छे हैं चलिए मैं आपकी मैठ्स टीचर पंडे मैं में आज का हमारा टॉपिक है आफ्टर नंबर बिफोर नंबर एंड बीट्वीन नंबर इस्टुडेंट्स आफ्टर नंबर बिफोर नंबर एंड बीट्वीन न दिया गया है उस number line में 0 से लेके 20 तक का number mention है ठीक है आप देखिए अब हम पढ़ने वाले हैं write the number that comes just after after means क्या होता है के बाद में के बाद में मतलब जैसे यहाँ पर 1 है 1 के बाद यहाँ पर क्या आता है 2 तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपका number line है वहाँ पर आप देखिए कि 1 के बाद में आपका क्या आया है 2 आया है तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे 2 अब देखिए यहाँ पर 4 है 4 के बाद में after means बाद में तो 4 के बाद में क्या आया है 5 आया है तो आप यहाँ क्या लिखेंगे 5 यहाँ पर देखिए 7 है तो 7 के बाद में क्या आता है आपको अगर counting नमबर नई बन रहा है तो आप इस number line को देखिए तो यहाँ पे 7 के बाद में दिया गया है 8 तो आप यहाँ पे 8 number write करेंगे अब देखिए 3 3 के बाद में क्या आता है 4 3 के बाद में मैंने यहां क्या लिग दिया 4 उसी तरीके से 6, 6 के बाद में क्या आएगा? 7, 6 के बाद में क्या आएगा? 7, 8 के बाद में क्या आता है? 9, 12, 12 के बाद में क्या आएगा? 13, 12 के बाद में क्या आएगा? 13, 15 के बाद में क्या आएगा? 16, 17 के बाद में क्या आएगा? 18, 14 के बाद में क्या आएगा? आप यहां से देखिए 15 आपको students class first वाले students को वैसे 100 तक का counting number आना बहुत ही जोरी है अगर आप भूल गए हैं तो आप इस number line को देखके अपने math solve कर सकते हैं 16, 16 के बाद क्या आता है 17, 16 के बाद क्या आता है 17, अब यहां पर है 18, 18 के बाद आप बताएए क्या एगा 19, very good, यह देखिए आपका यह हो गया after number, after number means होता है के बाद में after number means क्या होता है के बाद में, ओके चलिए, अब second question हम देखते है write the numbers that come just before, before means क्या हुआ, पहले, आप यहां पर देखिए, जैसे यहां पर 2 है 2 के पहले वाला box खाली है, तो सिधी सी बात है, कि हमको 2 के पहले वाला number यहां पर write कर रहा है इसके लिए भी हम यह number line का use कर सकते हैं, जैसे यहां पर 2 है, अब 2 के पहले क्या आएगा तो 2 के पहले आप देखिए, क्या आता है 2 के पहले, 1, 2 के पहले क्या आता है, 1 अब यहाँ पे देखिए 6 है, तो 6 के पहले क्या आता है, 5, 6 के पहले क्या आता है, 5, अब यहाँ पे देखिए 5 है, तो 5 के पहले क्या आएगा, अगर आपसे बन रहा है, तो अच्छी बात है, नई बन रहा है, तो आप यहाँ पे number line को देख लिजे, 5 के पहले आता है, 4, के पहले क्या आएगा 7 अब यहाँ 1 है तो 1 के पहले क्या आया है 0 यह आपका before number है before means होता है पहले उसी तरीके से आपको यह वाला question और यह वाला question आपके book में और copy में solve करना है ओके यह आपका हो गया आज का homework अब आपका question number 3 है between number between means क्या होता है beach का number between means क्या होता है beach का number इसके लिए भी हम number line का use कर सकते हैं यहाँ पे देखे यहाँ पे number दिया है और यहाँ पे number दिया है beach ओला box खाली है तो हमें beach में जो खाली boxes है उस पे numbers फिल करने है 1 1 के बाद क्या आता है 2, तो देखें, यह complete हुआ, 1, 2, 3, उसी तरीके से 4 है, 4 के बाद क्या आएगा, 5, 4, 5, 6, 6 के बाद क्या आएगा, 7, 7, 8, 6, 7, 8, यह complete हो गया, 3, 3 के बाद क्या आएगा, 4, 3, 4, 5, 8, 8 के बाद क्या आएगा, 9, 8, 9, 10, 11, 12 के बाद क्या आएगा, 13, 12, 13, 14, ठीक है, उसी तरीके से ये वाला question भी आपका homework है इसको भी आपको book और copy में क्या करना है solve करना है